नमस्कार, मैं हूं दीपाली श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं Satya Hindi dot com. Satya Hindi dot com के इस खास कार्यक्रम suniye cinema में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। इस खास कार्यक्रम में हम आपको बताने जा रहे हैं बॉलीवुड की खास खबरों के बारे में। नया साल शुरू हो चुका है और सभी लोग नए तरीके से शुरुआत कर रहे हैं, लेकिन साल के पहले दिन ही एक्ट्रेस deepika padukone ने अपनी इंस्टाग्राम और ट्विटर के सारे पोस्ट डिलीट करके फैंस को हैरान कर दिया था। जी हाँ, एक्ट्रेस deepika padukone ने अपनी इंस्टा अकाउंट और ट्विटर से सभी पोस्ट डिलीट करने के बाद एक ऑडियो क्लिप शेयर किया, जिसे उन्होंने ऑडियो डायरी नाम दिया है। एक्ट्रेस ने बत्तीस सेकंड की एक ऑडियो क्लिप शेयर करते हुए अपने फैंस को हैप्पी न्यू ईयर कहा। इस क्लिप में 2020 को लेकर अपने कुछ अनुभव और व्यूज़ को उन्होंने लोगों के साथ शेयर किया। इसके बाद फैंस दीपिका की तारीफ करने लगे और कुछ फैंस ने ये भी कहा कि सोशल मीडिया के वो भी पोस्ट डिलीट करके एक नई शुरुआत करने के लिए तैयार हैं। बता दें कि साल 2020 में deepika padukone भी काफ़ी चर्चा में रही हैं। जेएनयू में हुई हिंसा के खिलाफ वाम छात्रों ने प्रदर्शन किया था और इसमें एक्ट्रेस शामिल हुई थी। इसके बाद ड्रग्स केस में एक्ट्रेस का नाम भी सामने आया था, जिसके चलते उनसे पूछताछ भी की गई थी। और शायद यही वजह है कि दीपिका ने साल 2020 की सभी यादों को हटाने का फैसला किया और अब उसके बाद नए साल की शुरुआत की है। लेकिन इसके साथ ही ये बता दें कि इस बात पे काफ़ी लोगों ने दीपिका को सपोर्ट किया, उनकी सराहना की, तो वहीं कुछ लोगों ने उन्हें इस पर भी ट्रोल किया। साल 2020 में कई लोगों का नाम चर्चा में रहा, उसी में से एक एक्ट्रेस rhea चक्रवर्ती का नाम भी शामिल था। सुशांत सिंह राजपूत केस और फिर ड्रग्स केस में रिया का नाम सामने आया था। इसके साथ ही नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने ड्रग्स केस में rhea चक्रवर्ती को गिरफ्तार कर लिया था। एक्ट्रेस को एक महीने तक जेल में रहना पड़ा था, लेकिन उसके बाद उन्हें जमानत मिल गई थी। तो वहीं हाल ही में रिया के दोस्त और निर्देशक रूमी जाफरी ने एक्ट्रेस से मुलाकात की और उनकी हालत के बारे में लोगों को जानकारी दी। उन्होंने बताया कि रिया के लिए ये दर्दनाक साल था। बेशक ये साल सभी के लिए बुरा था, लेकिन उनके लिए ये एक तरह का ट्रॉमा था। क्या आप किसी अच्छी खासी मिडिल क्लास फैमिली की लड़की को एक महीने तक जेल में बिताते हुए सोच सकते हैं? इससे उनका हौसला बुरी तरह से टूट चुका है। तो वहीं स्पॉट बॉय से बात करते हुए रूमी जाफरी ने ये कहा कि इंडस्ट्री रिया का खुली बाहों से स्वागत करेगी। मैं हाल ही में उससे मिला था, वो बहुत शांत थी, उसने ज़्यादा बात नहीं की, लेकिन इसके लिए हम उसे दोष नहीं दे सकते। वो इस साल बहुत कुछ झेल चुकी है, वक्त गुजर जाने दीजिए। मुझे यकीन है कि रिया के पास कहने के लिए काफ़ी कुछ है। आपको बता दें कि सुशांत सिंह राजपूत के परिवार की ओर से rhea चक्रवर्ती के खिलाफ एक्टर को सुसाइड के लिए उकसाने का आरोप लगाया गया था। साथ ही ये भी आरोप था कि एक्ट्रेस rhea चक्रवर्ती ने सुशांत सिंह राजपूत के अकाउंट से अपने अकाउंट में 15 करोड़ रुपए ट्रांसफ़र किए हैं, जिसकी जांच चल रही थी। तो इसी बीच ड्रग्स केस में उनका नाम सामने के आने के बाद एनसीबी ने भी जांच शुरू की थी और इसी के चलते उन्हें गिरफ्तार किया गया था। फिलहाल अभी इस पर कुछ नहीं कहा जा सकता कि rhea चक्रवर्ती फिल्म इंडस्ट्री में कब वापसी करेंगी, लेकिन उम्मीद है कि वो जल्द ही नजर आएंगी।
आगे बढ़ते हैं तो अगली खबर यह है कि हॉलीवुड एक्ट्रेस gal gadot की हाल ही में फिल्म वंडर वुमन 1984 रिलीज हुई है और इसकी सभी जगह काफ़ी तारीफ हो रही है। लेकिन इसके साथ ही गैल के एक पोस्ट पर उन्हें उनके भारतीय फैंस जमकर ट्रोल कर रहे हैं। दरअसल gal gadot ने कुछ तस्वीरें शेयर करते हुए लिखा था कि 2020 को अलविदा कहते हुए मेरी पर्सनल वंडर वुमन को मेरा ढेर सारा प्यार। इसमें से कुछ मेरी करीबी हैं जो मेरा परिवार, मेरे दोस्त हैं, तो कुछ प्रेरणादायक महिलाएं हैं जिनके बारे में मुझे जानकर अच्छा लगा। कुछ वो महिलाएं हैं जिनसे मैं भविष्य में मिलने की उम्मीद रखती हूँ। हम साथ मिलकर बेहतरीन काम कर सकते हैं। दिलचस्प बात यह है कि इस पोस्ट में महिलाओं की इन तस्वीरों में शाहीन बाग की बयासी वर्षीय दादी बिल्किस बानो भी शामिल थीं, जिसके बाद गैल को फैंस ने सोशल मीडिया पर खरी खोटी सुनाना शुरू कर दिया। तो वहीं सोशल मीडिया पर एक यूज़र ने कमेंट किया और लिखा, भारत में महिलाओं की समानता के लिए बिल्किस बानो नहीं लड़ी, बल्कि वे उस कानून के खिलाफ प्रदर्शन में शामिल थी जिससे दक्षिण एशिया की पीड़ित माइनॉरिटीज़ को नागरिकता दी जा रही थी। इस बात को आपको अच्छे से पढ़ना चाहिए गैल। आपको बता दें कि दिल्ली में नागरिकता संशोधन कानून के विरोध में शुरू हुए शाहीन बाग धरने से 80 साल की दादी बिल्किस सुर्खियों में आई थीं। इसके बाद अमेरिका के टाइम मैगजीन के 100 प्रभावशाली लोगों में भी उन दादी का नाम शामिल किया गया था। वो काफ़ी सुर्खियों में हैं, लेकिन इसके बाद अब gal gadot के इस पोस्ट के बाद दादी और ज़्यादा चर्चा में बनी हुई हैं, तो वहीं इसके चलते एक्ट्रेस को काफ़ी ट्रोल भी किया जा रहा है। फिलहाल उनकी मूवी की बात करें तो वंडर वुमन 1984 को काफ़ी पसंद किया गया है। सभी जगह वो रिलीज़ हो चुकी है और उसको काफ़ी अच्छे रिव्यूज़ मिल रहे हैं। आगे बढ़ते हैं तो अगली खबर यह है कि कॉमेडियन और यूपी फिल्म विकास परिषद के अध्यक्ष rajusrivastava को भी कुछ दिनों पहले पाकिस्तान से धमकी भरे फ़ोन आए। सिर्फ राजू को ही नहीं बल्कि उनके सलाहकार अजीत सक्सेना और पीआरओ गर्वित नारंग को भी ये फ़ोन कॉल्स आए, जिसमें सभी को जान से मारने की धमकी दी गई थी। rajusrivastava ने इस बारे में न्यूज़ चैनल आज तक से बात करते हुए बताया कि उन्हें मेरे हिंदुत्व से काफ़ी परेशानी है, जिसे लेकर उन्होंने मुझे गाली भी दी और कहा कि जैसे हमने कमलेश तिवारी को मारा था, ठीक वैसे ही हाल हम तेरा भी करेंगे। धमकी देने वाला इंसान मुझे भर भर कर गालियाँ दे रहा था, जितना बुरा वो मेरे बारे में कह सकता था, उसने कहा। ऐसे ही गालियाँ भरे फ़ोन कमलेश तिवारी जी को भी आते थे, लेकिन जिसके बाद उनकी हत्या भी कर दी गई थी। फिलहाल इन धमकी भरे फ़ोन कॉल्स आने के बाद rajusrivastava ने गृह मंत्री अमित शाह से इस मामले को गंभीरता से लेने का अनुरोध किया है, साथ ही उनसे सुरक्षा की मांग भी की है। आपको बता दें कि कॉमेडियन ने हाल ही में वीडियो जारी किया था, जिसमें वो यूपी के माफिया और अवैध रूप से बड़े निर्माण और भारत के पाकिस्तान पर सख्त रवैये पर कटाक्ष करते हुए नजर आए थे और कहा जा रहा है कि कहीं ना कहीं यही वजह है कि उन्हें धमकी भरे फ़ोन आ रहे हैं।
फिलहाल ये पहली बार नहीं है जब rajusrivastava को धमकी भरे कॉल्स आए हैं। कुछ साल पहले भी उन्हें ऐसे ही कॉल्स आते थे, फिर उसके बाद उन लोगों ने उनके ऑफिस में तोड़फोड़ भी की थी, जिसको लेकर राजू ने महाराष्ट्र में एफआईआर भी दर्ज कराई थी और फिर से ऐसा ही कुछ इस बार भी उनके साथ हो रहा है। इस पर उनको किस तरह से सुरक्षा मुहैया कराई जाएगी या वो इस पर क्या एक्शन लेते हैं, अभी इस बारे में कुछ भी नहीं आया है सामने। जैसे ही इस पर कुछ आएगा हम आपको अपडेट कर देंगे। एक्टर सोनू सूद अपनी जिंदा दिली के लिए हमेशा ही सुर्खियों में बने रहते हैं और अब खबर यह है कि मिर्ज़ापुर के 20 गांव में मदद पहुंचाने के लिए सोनू सूद आगे आ गए हैं। इन 20 गांव की आबादी वैसे तो काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन ठंड के महीनों में वहाँ के लोगों को राहत नहीं मिल पाती। ऐसे में वहाँ की बुजुर्ग महिलाओं को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। इस बार वहाँ के ग्रामीण ने सोनू सूद से मदद की गुहार लगाई है। विकास दीक्षित नाम के एक ट्विटर यूजर ने ट्वीट किया और कहा, वाराणसी से लगभग 80 किलोमीटर दूर नक्सल प्रभावित क्षेत्र मिर्ज़ापुर और सोनभद्र के बीच ऐसे गांव हैं जहां बूढ़ी माताएं हर साल इसी उम्मीद से ठंड काट लेती हैं कि कोई फरिश्ता उनकी मदद के लिए आगे आएगा। अब उन बूढ़ी दादी और महिलाओं की आखिरी उम्मीद बस आप हो। इस पर सोनू सूद ने तुरंत जवाब दिया और कहा, अब सभी 20 गांव में किसी को ठंड नहीं लगेगी, उनकी सर्दी का सामान आप तक जल्द पहुंच जाएगा। तो वहीं कुछ दिनों पहले सोनू सूद ने एक इंटरव्यू दिया था जिसमें उन्होंने फिल्म इंडस्ट्री को लेकर बात की थी और उन्होंने इसमें कहा, मुझे देखकर काफ़ी दुख होता है कि हमारे ही कुछ लोग इंडस्ट्री के खिलाफ में बोलते हैं। जब आप उनसे बॉलीवुड के मीडिया ट्रायल को लेकर बात की गई तो उन्होंने इस पर कहा कि, कि मैं काफ़ी परेशान हुआ था। दुख की बात यह थी कि हमारे ही बॉलीवुड के कुछ लोग थे जो उसके बारे में खुश नहीं थे, बॉलीवुड के खिलाफ बात करते हैं। ये वो मिट्टी है जिसके लिए हम अपना घर बार माँ बाप सब कुछ छोड़कर संघर्ष करने आते हैं। ये मिट्टी आपके सपने पूरे करती है। तो इस इंटरव्यू के बाद ये कहा जा रहा है कि इन्होंने सोनू सूद ने kangnaranaut पर तंज कसा है, क्योंकि बीते कुछ वक्त से kangnaranaut बॉलीवुड के खिलाफ ही बोलती हुई नजर आ रही हैं लगातार। फिलहाल सोनू सूद के बाकी काम की बात करें तो उनकी काफ़ी सराहना हो रही है और उन्होंने ये तय किया है कि वो इस काम को लगातार करते रहेंगे। अभी भी वो कई लोगों की मदद कर रहे हैं, तो वहीं लोग और फैंस उनसे काफ़ी खुश हैं। फिलहाल बॉलीवुड की खास खबरों में आज के लिए इतनी ही खबरें थीं जो मैंने आपको बता दी। अगले हफ्ते मैं फिर से हाजिर होंगी suniye cinema के साथ। तब तक आप बने रहिए satya hindi डॉट कॉम के साथ। नमस्कार।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।